हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपके सामने चार क्वेश्चन लिए हैं। इस जो क्वेश्चन लिए हैं इसको गुणनखंड की सहायता से सरल करना है। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को दो से तीन मिनट देखें, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको कहीं भी मिलेगा, आप उसको सॉल्व कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या होता है कि इसको स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ बेसिक फार्मूला बताते हैं। इसमें बेसिक फार्मूला कुछ है नहीं, बस बेसिक फार्मूला आपको लिखना क्या है। देखिए, आपको ए प्लस बी और ए माइनस बी कहीं पे भी मिलता है, यानी ए प्लस बी या ए माइनस बी कहीं पे मिलता है तो उसको आप क्या लिख सकते हैं, A square minus B square. बस इसको आप याद रखिए, ये इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट फार्मूला है, हमेशा हर जगह ये फार्मूला बहुत ज़्यादा यूज होता है फ्रेंड्स, चाहे कोई भी फार्मूला हो। A square minus B square के जगह पे आप लिख सकते हैं ए प्लस बी या ए माइनस बी, या इसी की जगह पे ए प्लस बी अगले क्वेश्चन में ए माइनस बी यदि कहीं आपको लिखा है तो A square minus B square direct लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आपको फर्स्ट क्वेश्चन ये जो दिया है A square minus B square upon A plus B को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन है A square minus B square upon A plus B. देखिए अब फार्मूला ही है। देखिए A square minus B square, तो देखिए A square minus B square की जगह आप क्या लिख सकते हैं, एक ला प्लस में एक ला माइनस में। तो चलिए यहाँ पे लिखिए एक ला प्लस ए प्लस बी और एक ला A minus B upon A plus B है तो ए प्लस बी लिख लीजिए। देखिए आंसर हर में देखिए ए प्लस बी यहाँ पे भी, ए प्लस बी यहाँ पे भी है, तो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे तो बचेगा कितना, ए माइनस बी। ये आपका गुणनखंड की सहायता सरल हो गया, ये पहले प्रश्न का आंसर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं। आपका next question A cube B minus B cube A upon A into B है। यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आपका सेकेंड क्वेश्चन क्या है कि ए क्यू है, बी है, माइनस बी क्यू है, ए है, अपान ए इंटू बी है। देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, इन दोनों में देखिए कितना कॉमन है। देखिए ए यहाँ पे भी, ए यहाँ पे भी है, बी यहाँ पे भी है, बी यहाँ पे है। तो कहने का मतलब दोनों में से आपको कॉमन क्या मिल रहा है। देखिए ए यहाँ पे है, ए यहाँ पे, जो दो ए देखिए ए यहाँ पे और ए इसमें दोनों में शामिल है, बी इसमें भी है, बी इसमें भी है, तो बी इसमें भी है, ले लीजिए कॉमन और कोष्टक से बाहर। देखिए जब ए यहाँ से ले लिए तो आपको क्या बचेगा, ए स्क्वायर बचेगा। यहाँ पे देखिए यहाँ माइनस चिन्ह माइनस दीजिए, बी पे क्यू है यानी बी तीन बार है, यहाँ से बी एक बार निकाले ए निकाले तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी स्क्वायर है, ठीक है। अंदर देखिए ए इंटू बी, यानी कि ए इंटू बी से A into B cancel out हो जाएगा। और देखिए फ्रेंड्स अभी बताएँ A square minus B square कहीं आपको मिलता है A square minus B square, तो इसको क्या लिख सकते हैं, A plus B A minus B. इसको लिख लीजिए, एक क्वेश्चन में ए प्लस बी, अगले क्वेश्चन में ए माइनस बी, यही आपका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए कितने सिंपल तरीका से हम गुणनखंड की सहायता से इसको सरल कर ले रहे हैं, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। चलिए तीसरे प्रश्न को आप सॉल्व करते हैं कि नाइन ए स्क्वायर माइनस सोलह B square upon three A minus four B. तीसरे नंबर का क्वेश्चन को यहाँ पे आप सॉल्व करते हैं। देखिए बहुत सिंपल है फ्रेंड्स, तो सॉल्व का है नाइन ए स्क्वायर माइनस सोलह B square upon three A minus four B. देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, अब क्या करना है कि ये पता है कि तीन का स्क्वायर नौ होता है, तीन का स्क्वायर नौ होता है तो इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, तीन ए का स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस का चिन्ह है तो माइनस का, ये सोलह जो है चार का स्क्वायर है, चार का स्क्वायर है, चार गुणे चार करेंगे तो चार चौको सोलह हो जाएगा। ये चार का स्क्वायर है अर्थात चार बी को होल स्क्वायर कर सकते हैं। देखिए चार चौको सोलह बी, चार गुणे चार करेंगे तो चार चौको सोलह होगा, बी दो बार है तो बी स्क्वायर हो जाएगा अपान ये तीन ए माइनस चार बी। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स क्या है कि यहाँ पे ये पूरा ए के जगह पे, ये पूरा जो है ए के जगह पे, ये पूरा जो है बी के जगह पे है। तो ऊपर फार्मूला लिखे A square minus B square, इसके जगह पे एक प्लस एक माइनस लिख सकते हैं, तो इसी तरह लिखिए आप। देखिए किस तरह लिखना है आपको कि एक ला प्लस में तीन ए प्लस कर दीजिए चार बी, अगले क्वेश्चन में कीजिए तीन ए माइनस चार बी अपान तीन ए माइनस चार बी। देखिए तीन ए माइनस चार बी, तीन ए माइनस चार बी एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे, आपका बचेगा कितना, तीन ए प्लस चार बी, आपका यही आंसर हो जाएगा। जो शेष बच रहा है यही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, जो कट रहा है आपस में उसको सरलतर रूप में चेंज कर दे रहे हैं। अब चौथे नंबर का जो क्वेश्चन है, देखिए फ्रेंड्स ये चौथे नंबर का क्वेश्चन है कि पचास ए स्क्वायर माइनस अंठानवे बी स्क्वायर अपान दस ए माइनस चौदह बी। अब इसको सॉल्व करना है फ्रेंड्स, देखिए किस तरीके से सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स सभी क्वेश्चन जो यहाँ पे लिए गए हैं सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो चौथे नंबर के क्वेश्चन को यहाँ पे लिखते हैं और इसी को सॉल्व करते हैं। देखिए चौथे नंबर का क्वेश्चन क्या है आपका कि पचास ए स्क्वायर माइनस अंठानवे बी स्क्वायर अपान दस ए माइनस चौदह बी। चलिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पे बताइए आप, ये पचास किसी का स्क्वायर होता है? नहीं। अंठानवे किसी का स्क्वायर होता है? नहीं। जब ये आपस में स्क्वायर नहीं होते हैं तो क्या कर सकते हैं कि देखिए यहाँ पे आप देखिए पच्चीस का स्क्वायर होता है तो पच्चीस का स्क्वायर होता है यानी कि इसमें दो शामिल है, इसमें भी दो शामिल है। तो चलिए यहाँ से दो निकालते हैं बाहर, जब दो कॉमन लेंगे तो यहाँ कितना बचेगा, दो का पचास में भाग देंगे पच्चीस बचेगा, ए स्क्वायर तो रहेगा अपने जगह पे, माइनस जब दो का भाग अंठानवे देंगे दो चौको आठ होगा और दो नौ अट्ठारह होगा, ठीक है, बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर आने दीजिए। और नीचे भी देखिए ये आपका कितना है, इसमें भी दो शामिल है और इसमें भी दो शामिल है, तो दो यहाँ से भी कॉमन लीजिए, देखिए दो पाँचे दस हो जाएगा, ए अपने जगह पे ए लिख लीजिए, माइनस चिन्ह माइनस दीजिए, दो का भाग चौदह में देंगे, दूसरा तो चौदह, बी है तो बी लिख लीजिए, ठीक। देखिए दो से दो कैंसिल आउट हो जाएंगे। अब क्या करना है फ्रेंड्स कि पच्चीस देखिए पाँच का स्क्वायर होता है तो क्या करेंगे, पाँच ए का स्क्वायर लिख सकते हैं इसको, पच्चीस ए स्क्वायर को पाँच ए स्क्वायर लिख सकते हैं, माइनस सात का स्क्वायर उनचास होता है, सात का लिख सकते हैं सात बी का स्क्वायर यानी सात सात उनचास बी स्क्वायर हो जाएगा। अपान में जो है इसको लिख लीजिए कितना है, पाँच ए माइनस सात बी है तो पाँच ए माइनस सात बी लिख लीजिए, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स क्या है कि पाँच ए स्क्वायर मतलब पूरा की जगह पे ए है, ये इतना सात बी को बी बी मानिए तो क्या है A square minus B square, तो इसको एक प्लस एक माइनस लिख सकते हैं। तो इसी तरह इसका विस्तार कर दीजिए। देखिए पाँच ए प्लस सेवन बी, अगले कोष्टक में पाँच ए माइनस सात बी लिख सकते हैं। अपान में लिखिए, इसके अपान में, इसके अपान में क्या है कि पाँच ए माइनस सात बी, ठीक। देखिए पाँच ए माइनस सात बी, पाँच ए माइनस सात बी, ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाएंगे। जो शेष बच रहा है उसको लिखिए यहाँ पे, क्या बच रहा है आपका कि पाँच ए प्लस सात बी, यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स गुणनखंड की सहायता से हम सभी प्रश्नों को कितने सिंपल तरीका से सॉल्व किए हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.